हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास यहाँ पे Redmi Company का फोन है या तो फिर Poco Company का फोन है और दोस्तो यहाँ पे अगर आपके फोन पर यहाँ पे setting में जो app lock का option रहता है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं app lock का option यहाँ पे so कर रहा है बट यहाँ पे अगर आपके फोन में app lock का option so नहीं कर रहा है यहाँ पे आप लोग app lock को open करने के बाद आप लोग यहाँ पे app lock नहीं लगा पा रहे हैं यानि कि पूरे तरीके से app lock को option ही Sony कर रहा है तो यह problem आपके phone में क्यों आ रहा है और इस problem को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ तो guys अगर आपके phone में यह option नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है आप लोग यहाँ पे अपने phone को एक बार reboot कर लिजिए हो सकता है कि reboot करने के बाद यह option आपके phone में आ जाए तो एक बार try करके जरूर देखिएगा उसके बाद दोस्तों हो सकता है कि आपने अगर अभी अभी अपने phone में software update किया है और software update करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ जो है नयने setting आ जाते हैं नयने features आ जाते हैं और जो पुराने features होते हैं कभी कभी वो जो है गायब हो जाती है तो अगर आपने अपने phone में software update किया हुआ है तो हो सकता है कि उसके वज़े से आपको यहाँ पे यह setting आपके phone में नजर नहीं आ रही होगी तो हो सकता है इसके वज़े से हो problem बट हम जो है बात करते हैं कि यह जो problem है उसको आप लोग कैसे solve करेंगे तो आपको यहाँ पे wait करेंगे next software update का क्योंकि कुछ कुछ features जो है दुबारा से add हो जाते हैं अगर आपके phone पर और update वगरा आया हुआ है software update आया हुआ है तो आप लोग यहाँ पे software update वगरा करके देखिए तो आपके phone में यह जो features है वो दुबारा से आ जाएगा ओके तो एक बड़ ट्राइ करके जरूर देखिएगा